इलेक्ट्रिक फिल्ड का कर्ल जीरो होता है यही इस वीडियो का मुद्दा है मैं कोशिश करूगा इस वीडियो को सिंपल से सिंपल रखने का मैं कोई भी कॉंपलिकेटेड टर्म यूज करने से बचूँगा तो सबसे पहले मैं तो कहूँगा कि कर्ल के लिए जो बेसिक बलकि ग्राविटेशनल फिल्ड का कर्ल भी जीरो होता है तो इसे समझने के लिए आपको समझना होगा सबसे पहले कॉंसेट कंजर्वेटिव फिल्ड का सो कंजर्वेटिव फिल्ड कंजर्वेटिव फिल्ड हम बात करेंगे यह क्या है अगर कंजर्वेटिव फिल्ड का ए gravitational field, लेकिन यह जो magnetic field होता है, यह conservative field नहीं होता है, इसके बारे में हम बात करेंगे conservative field actually है क्या, अब चलिए देख लेते हैं, यह conservative field होता क्या है, माल ले, सबसे पहले बात करते हैं, electric field पे, तो माल ले यहाँ पर एक electric charge है, इसे source charge की तरह हम treat करेंगे, तो यह एक charge है यहाँ पर, तो यह अपने आसपास के region में, जो electric field होता है, उसमें modify करता है, जो space होता है, उसे modify करता है, और अलग अलग जगह पे, अलग अलग potential create करता है, अलग अलग point में, अलग अलग electric potential होता है, जैसे यहाँ एक potential होगा, यह electric field का magnitude होगा, वो भी अलग-अलग होगा, अलग-अलग point में, तो यहां मुद्दा है, यह space को जो modify करता है, तो एक certain point अगर मैं choose करूँ, यहां पर यह एक certain point है, तो अगर इस charge को, source charge को हम इधर उदर ना हिलाए, यही पर इसे fixed रखे, तो इस point में जो behavior है, इस field का, इस space का, जो behavior है, क्या potential बनेगा, यह potential same होगा, यह समय के साथ change नहीं करेगा, तो potential V constant, अब अगर माल ले, यहां पर मैं एक और charge introduce करता हूँ, एक छोटा सा charge, तो चलिए यहां पर q' charge मैंने introduce किया, तो इस q' charge को एक energy मिलेगा, तो वो होगा उसका potential energy, electric potential energy, जो की बराबर होगा, V, उस point का potential, जो की fixed होगा, V, into, यहां जिस charge को हमने introduce किया, तो यह होगा, इसका potential energy, so potential energy, इस charge का, q' charge का, यह वाला जो charge है, इस point में, जिसका की potential V है, जो की constant है, due to this static source charge, तो यह होगा, एक constant term, इतना, इसका मतलब, अभी अगर मैं इसे यहां पर रखता हूँ, तो इसमें जितना potential energy होगा, अगर मैं इसे कुछ देर बाद रखता हूँ, तो इतना ही potential होगा, बशरते, यह जो system है, यह change न कर जाए, यहां पर यह जो charge है, इसका इतना ही रहे, तो आप अभी रखे, एक दिन बाद रखे, दस दिन बाद रखे, आप इधर से लाके रखे इस charge को, या फिर इधर से लाके रखे charge को, या फिर यहां से लाके रखे charge को, उसका जो potential energy होगा, वो उतना ही होगा, तो इससे आप समझ सकते हैं, अगर मैं इसी charge को ऐसे घुमा फिरा के ले आता हूँ, इस तरह से ऐसे ऐसे इस पात को फॉलो करवाते हुए, मैं यहां पर ले आता हूँ अगर, तो जो यहां पर यह था थोड़ी देर पहले, तो इसका जो energy था, अभी मैं घुमा फिरा के एक पात फॉलो करके, एक लुप फॉलो करके, मैं इसे वापस यहां पर लाता हूँ, तो क्या इसका energy चेंज हो जाएग नहीं चेंज होगा, क्योंकि यह उस point में उतना ही energy रखेगा, चाहे आप किधर से भी ले आए, चाहे आप किसी भी समय पर रखे, तो यह एक concept हो गया, कि इसका अगर इसे घुमा फिरा के आप लाते हैं उसी point में, तो उसका जो energy है, total energy, potential energy, यहां electric potential energy, अगर gravitational field की बात हो, त gravitational potential energy, तो यह potential energy change नहीं करेबा, अब देखे, potential energy इसका change नहीं हो रहा है, और हमने इसे move करवाया इस path में, अगर हम यहां पर कुछ काम करते, अगर जो काम हम कर रहे हैं, work done, work done अगर zero नहीं होता, कुछ अगर हम काम करते, तो इसका तो potential energy बढ़ता, यही तो fundamental rule है, energy जाएगा कहां पर, अगर हम कुछ काम करते हैं, positive काम करते हैं, किसी system पर, तो system का energy बढ़ता है, या तो system का energy बढ़ता है, या फिर energy dissipated होता है, इस case में energy dissipated नहीं होता है, हाँ, शर्त यही है, अगर यह body accelerated हुआ, तो यह electromagnetic wave radiate करता है, लेकिन वो electromagnetic wave जो है, उसका जो energy होगा इस पूरे path में, वो इतना कम होगा, इस case में, इतना कम होगा, कि उसे हम neglect कर सकते हैं, पहली बात यह, दूसरी बात, इसे हम बहुत slowly अगर move करवाएं, तो जो acceleration का magnitude होगा, वो बहुत कम होगा, क्योंकि रहेगा, acceleration रहेगा, क्योंकि हम इसे rotate करवाना होगा, इसका path को change करवा इसे लिए, वो acceleration के कारण जो electromagnetic wave radiate करेगा, उसका मुद्दा तो चला गया, वो बहुत कम होगा, उसे हम neglect कर सकते हैं, तो फिर हम यहाँ पर काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि energy dissipate तो नहीं हो रहा, साथ ही साथ potential energy जो है, वो potential energy इसका बढ़ नहीं रहा है, तो हम यह नहीं कह सकते work done is not equal to zero, हम कहेंगे work done is equal to zero, यह होता है conservative field का definition, कि एक closed loop में अगर आप line integral पता करें, चली थोड़ी दिर बात-बात करेंगे line integral, फिलाल तो layman तरीके में हम यह समझ सकते हैं, कि अगर closed loop में, हम अगर electric field की बात करें, तो एक charge को अगर move करवाके ले आए उसी point में, तो कोई भ काम नहीं करते है, network done is equal to zero, तो यह तो हो गया conservative field का concept, conservative field irrotational होता है, जिसका की मतलब होता है conservative field का जो curl है, यह curl zero होता है, ऐसा क्यूं है, इसके लिए आप एक point consider करें, चलिए मैंने consider कर लिया, यहाँ पर एक point, चलिए source charge यही पर है, मैं यहाँ पर एक point consider कर लेता हूँ, तो इस point में, जो curl है, इस point का curl, curl तो point relationship होता है, तो इस point का जो curl है, उसे हम कैसे define करते हैं, सबसे पहले यह देख लेते हैं, तो इसके आसपास, एक छोटा सा हमें, इस तरह से loop consider करना होता है, loop, तो मैं इ यहाँ पर एक consider करना होता है, तो इस loop के surface के along, अधात, इस surface में, यह जो screen वाला surface है, इस surface में curl कितना होगा, अगर हम उसे पता कर रहे है, net curl नहीं, बलकि इस surface में जो curl बन रहा है, उसे अगर पता कर रहे है, तो कैसे पता करते हैं, कि यहाँ पर, यह जो भी vector field बना रहा है, तो यहाँ हम electric field को consider कर रहे है, तो vector field कौन होगा, electric field होगा, vector field, तो इस point में कुछ electric field होगा, चलिए माण लेते हैं, वो electric field इधर होगा, इस point में भी एक electric field होगा, वो इधर होगा, तोड़ा उसका magnitude थोड़ा सा कम होगा, क्योंकि distance थोड़ा सा बढ़ गया, यहाँ electric field इधर रहेंगा हर एक point में तो उसी electric field का line integral अगर हम consider करते हैं तो line integral हम करल पता कर रहे हैं सो यहां पर हम पता कर रहे हैं करल किसका इस electric field का तो इसे कुछ हम ऐसे define करते हैं कि यह है closed line integral of electric field यह जो electric field है यही वाला तो कुछ इतना closed line integral मतलब यह यहाँ पर electric field जितना है उसके साथ एक छोटा सा dl element यहाँ consider करें length element छोटा सा elementary length और उन दोनों को multiply कर दें dot multiply कर दें और फिर हर जहर point में वो करें जैसे कि यहाँ भी एक point मिलेगा यहाँ भी आप छोटा सा एक element ले लेंग्ट element उन दोनों का electric field और length element का dot product कर दें तो इस तरह से जितने भी possible चीज़े हैं जितना बहर भी हम कर सकते हैं e.dl सब को कर दे dot product और सब को integrate कर दे इस dot product को कर दे integrate इस closed look में तो आपको मिल जाएगा एक term इसे अब divide करें यहाँ जो भी इसका surface area होगा चलिए इसका surface area हो रहा है चुकि बहुत चोटा सा यह surface है तो इसका surface area ds so divided by ds यह देगा curl का magnitude सिर्फ direction नहीं और इसका जो direction होगा यह normally outwards होगा इस surface का जो direction होगा यह वाला direction तो यह जो direction है इसे हमने नाम दे दिया n cap अभी यह direction माईने नहीं रखता है तो मैं यहाँ से direction हटा दूगा भी जो चलिए direction मैं हटा देता हूँ तो हमने जो यहाँ पर पता लगाए यह curl का सिर्फ magnitude है मैं यहाँ लिख दूए magnitude है तो अगर curl exist करता यहाँ पर यह curl अगर यहाँ पर इस loop में exist करता अगर रहता नॉन जीरो होता जीरो अगर नहीं होता तो फिर यह वाला time यह तो non zero time है तो यह भी तो non zero होजाता यह zero नहीं होता यह non zero होता इसका non zero होने का मतलब क्या है कि electric field और dl इसका dot product अब electric field के सा यहँ पर charge रख दे रहा हूँ मैं यह ऺई चोडा सा charge रख दे रहा हूँ Q' डबल डश्ट, Q' एक चार्ज मैंने रख दिया, तो E.DL का इंटिग्रेशन नॉन जीरो है, अगर ऐसा होता, मैं यहां लिख दे रहा हूँ, अगर ऐसा होता, कि एलेक्ट्रिक फिल्ड का डॉट प्रोड़क्ट DL के साथ, क्लोज्ड लुप में, यह अगर नॉन जीरो होता, तो इसका मतलब यह होता, कि माल ले, कि आप यहां पर चार्ज रख रहे हैं Q' तो यहां से DL तक, एक छोटा सा, मैंने डिस्टंस कंसिडर कर लिया, लेंक्ट कंसिडर कर लिया, एलिमेंटरी लेंक्ट DL, तो यहां से, यह छोटा सा लेंक्ट ट्रैवल करने के लिए, इस सिस्टं को जो काम करना पड़ता, यह वर्क डन बराबर होता, जो फोर्स यहां पर एक्ट होता, इस पॉइंड में, इस चार्ज पे फोर्स कित तक चलिए, यह पॉइंड ए, ए से लेके पॉइंड बी तक आने में, तो हमें इतना काम करना पड़ता, उसी तरह से इस पूरे लूप में, इस चार्ज को घुमा के उसी पॉइंड में लाने के लिए, आपको कितना काम करना पड़ता, तो हमें इंटिग्रेट करना होता, त तो टोटल वर्ग डन की अगर बात हो, तो टोटल वर्ग डन, W is equal to integration, closed loop integration, या closed line integration of DW, तो यहाँ भी closed line integral, तो यहाँ Q double dash तो एक constant term है, इसे बाहर ले आए, तो इसे अगर बाहर ले आते हैं, यही से आगे W is equal to Q double dash बाहर ले जाए, और closed line integral of E electric field dot DL, तो अगर यह non zero होता, तो यहाँ पर यह भी एक non zero term था, उस non zero term के साथ आप Q double dash को अगर multiply करते हैं, तो यह एक non zero term होता, अगर यह सही होता, तो यह भी non zero होता, तो work done is non zero, जो कि नहीं हो सकता है न, हमने थोड़ी देर पहले बात किया है, एक अगर circular path में या फिर एक loop में, हम इसे travel करवा के उसी initial point में ले आए, तो work done उस पूरा process में zero होगा, क्योंकि उसका potential energy में कोई change नहीं होगा, और kinetic energy में भी नहीं होगा, क्योंकि हम उसे बहुत बहुत slowly move करवा रहे हैं, तो work done zero, तो इसे zero होना है, तो इसे जब zero होना इस work done को, तो कौन zero होगा, zero होगा ये, और ये जैसे ही zero हो गया, तो यहां से देखें, ये जो term है, ये zero अगर हो गया, तो curl of electric field, जो कि ये conservative field है, ये conservative है, इसलिए ऐसा हो रहा है, ये जो term है, ये zero बन रहा है, ये e.dl का closed line integral, तो ये zero बन रहा है, तो curl भी zero बन रहा है, तो यही reason है, कि हर तरह का conservative field है, उसका curl zero होता है, तो ऐसे ही आप सभी सवाल पूछते रहें, क्योंकि जब वीडियो बनता है, तो सारे topics जो है, वो clear नहीं हो पाता है, कुछ-कुछ topics छूट जाते हैं, आप ऐसे सवाल पूछते हैं, उसका जवाब बनता है, तो वो सारे जो खाली जगा है, वो भरते जाता है, हाँ, आप सभी अच्छे सवाल भी पूछते हैं, मैं उन्हें पढ़ता भी हूँ, लेकिन हर एक कुछ जवाब दे पाना, मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसलिए मैं कुछ सवालों का जवाब, कमेंट सेक्षन में दे देता हूँ, और कुछ सवालों का जवाब, मैं कुशिश करता हूँ, वीडियो बनाने का, जो मुझे लगता है, बहुत ज्यादा important है, या फिर confusing topic है, उन्ही को मैं choose करता हूँ, यह मेरा personal चाहस है, इसका मतलब यह नहीं, कि मैं जिसे choose कर रहा हूँ, वही एक बहतरीन topic है, या सवाल है, और जिसे मैंने choose नहीं किया, वो बखवास है, ऐसी बात नहीं है, ऐसे भी कुछ-कुछ topics है, हो सकता है, बहुत बढ़िया सवाल था, लेकिन वो छूड़ गया होगा, तो आप सवाल पूछते रहें, तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे, अगले वीडियो में कुछ नए topic के साथ, तो तब तक के लिए, good bye.